मद्रिपिदेश के मुख सचिय को लेकर चल रहे कयासों पर आज विराम लगया केंदर सरकान ने मौदूदा मुख सचिय इकबाल सिंग बैंस को 6 महीने का एक्स्टेंसन दे दिया है अब बैंस 31 मई तक बात और चीफ सेकेर्टरी सेवाए देंगे CS के लिए बैंस के अलावा केंदरी प्रतिन्युक्ति पर सेवाएं दे रहें अनुराग चैन और ACS Health and Medical Education मुहमद सुलिमान के नाम दौर में सामिल थे दो दिन पहले मुख मंतरी खुद दिल्ली गय थे और CS के नाम को लेकर केंदरी नेतरत में चर्चा की थी आज बैंस के रिटार्मेंट वाले दिन को उनका कार्याले 6 महीने बढ़ाने का आदेश जारी हो पाया बता दे मद्पिदेश में अगले साल नवंबर 2023 में विधान सबा चुनाव भी होना है बैंस मई 2023 तक CM रहेंगे पंजाब में 13 नवंबर 1962 को जिने एकबाल सिंग बैंस ने इलेक्ट्रोनिक्स में प्रथम शेडी में एजुकेशन किया है भारती प्रसासनिक सेवा में चेयन के बाद बैंस की पहली पोस्टिंग 21 जनवरी 1993 को सिहोर में हुई थी विवहान 9 अगस्ट 1993 तक पदस्त रहे थे इसके बाद उन्हें गुना का कलेक्टर बनाया गया एक अगस्ट 1996 को उन्हें भोपाल का कलेक्टर बनाया गया भोपाल में उन्होंने विकास के साथ कानून विवस्था को दुरुस्त किया इसके बाद 1 अकस्त 1999 से 1 जून 2000 तक चुनाओ और लौ एंड जस्टिस डेपार्टमेंट मध्पिदेश में जॉइन चीफ इलेक्ट्रोलर डाइरेक्टर रहें एकवाल सिंग की सबसे बड़े खासियत ये है कि वे अपने दायतों के प्रतिस सजग अधिकारी हैं मुख सच्य एकवाल सिंग बैंस को गनभीर और सक्त एड्मिनिस्ट्रेटर माना जाता है उन्होंने ही मध्पिदेश में लोक सेवा गरंटी कानून को लागू करवाया था देश में पहली बार आनन विभाग का गठन भी उनकी ही पहल पर हुआ था मध्पिदेश का मुख सच्य बनने से पहले एकवाल सिंग बैंस कई एहम पदों पर रहे हैं क्रिश्री उदानिकी उर्जा विनानन अबकारी आयुक्त पंचायत एवं ग्रामीर विका सांसदी कार्जय से विभागों में काम कर चुके हैं सिहोर, खंडवा, गुना और भोपाल के कलेक्टर भी रहे हैं वे मुख मंतरी कार्याले में सच्यू, प्रमुख सच्यू और अपर मुख सच्यू रह चुके हैं जब ये जुलाई 2013 में केंदरी प्रतिन्यूक्ती पर सन्यूक्त सच्यू बन कर चले गए थे तो उन्होंने बिजेपी सरकार बनने के बाद अगस 2014 में मुख मंतरी सिवराज सिंग चोहान ने केंदर सरकार से विसेस अग्रह करके वापस बुलाया था पहली बार मुख सच्यू बनाए जाने से पहले इकबाल सिंग बैंस राजजर सुमंडल गौलियर के अग्धक्ष थे मद्पदेश के मुख सच्यू इकबाल सिंग बैंस 1985 बैच के IAS ओफिसर है